Quesion कहता है, इसको हमें Perpetual वह से नहीं करना इसको हमें Periodic Inventory System से करके दिखाना है Sir, किस से करके दिखाना है? Periodic Quesion number 6 है Company के पास कुछ Purchase of Raw Material 21 में दे रखे हैं तो ये आपको सारी detail purchase का है While preparing the final account जब हम final account प्रिपेर कर रहे थे December में the company had 1300 kg of raw material in go down मतलब जितना भी खरीदा उसमें से 1300 kg हमारे पास बच गए है calculate the value of raw material cost of sales दोनों तीनों method से करना है पहले चलो हम FIFO कर लेते हैं कौन से कर लेते हैं FIFO हमें तीन चीजों की अवशकता होगी इसमें एक तो हम issue वाली detail लिखेंगे sorry पहले हम लिखेंगे receipt वाली फिर हम लिखेंगे कौन सा और फिर हम लिखेंगे sir balance तो सवाल खुदी कह रहा है balance कितने है 13 ठीक है अब हम issue को देख लेते हैं बार बार हमने खरीदा गया है gen 2 को दो एक को quantity rate total इसके बाद अठाइस दो इसके बाद अठाइस दो नई स्वारी चब्विस दो कितने का खरीदा चब्विस दो को बारा सो कितने रुपे 57 इसके बाद 13,4 बताते जाएए 25,59 इसके बाद 10,10 जुलाई 10,6 3,56 इसके बाद 18,9 15,60 इसके बाद 29,11 10,65 ठीक है यही रहा कहानी चलिए सर अब इसको मल्टिप्लाई करके टूटल कर लेते हैं एक बार हम मल्टिप्लाई कर लेते हैं तो कितने हो गई यह 49 यह अब हम कर कौन सा रहा है फीफो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट यानि पुराने अलब पहले बेचेंगे उसके बाद वाला बाद में बेचेंगे तो very simple चलिए देखिए हमें कितने यूनिट अब टूटल यूनिट देख लेते हैं भाईया है कितने तो टूटल यूनिट कर लेते हैं हमारे पास थे कितने तो आठ सो बारा सो पच्छिस सो तीन हजार 588,500 अब क्रॉस वेरिफाइ भी कर लिजएगा अब फीफो के अंदर देखा जाए तो 10,000 में से बचें कितने हैं कुश्चन खुद कह रहा है हमारे पास लास में बचा कितना है हमने खरीदे थे 10,000 जिसमें से बचें 1300 तो बाकी कहां गए इशू कर दिया होंगे तो 10,000 माइनस में 1300 तैस 87 हमने इशू किया होंगे फीफो के हिसाब से 87 निकालते जाओ अब आप ठीक है ना 87 निकालेंगे तो पहले कितना निकलेगा 862 87 चाहिए हमें पहले हमने 800 निकाल लिया और 79 चाहिए अब फिर 1200 निकाल लिया फिर माइनस कर देते हैं 1200 भी निकाल लिया अब 600 और चाहिए फिर 25 निकाल लिया फिर माइनस कर दो 25 निकाल लिया 42 और चाहिए फिर 3000 निकाल लिया 3000 निकाल लिया माइनस 3000 और 1200 चाहिए तो 1200 किस से निकलेगा पंद्रा सो से तो पंद्रा सो स्री बारा सो निकलेगा ना बारा सो तो ये निकलेगा कैसे साथ अब टोटल कर लीजिए आठ सो सेम आ जाएगा ना उननचास छे सो ये गलत कर दिया कै 168 ठीक है बारा सो इन्टू साथ बहत्तर हजार क्लोजिंग वाला थोड़ा सा नीचे ले जाते हैं एक कर देंगा एवरेज को तो वैसे ही हो जाना है आ जाओ नीचे वाई चलो अब इसका टोटल अगर हमसे कोई पूस्ता है तो हम बता सकते हैं इसली टोटल उननचास छे सो अड़ सट चार सो एक सैन्टालिस वान सो एक अड़ सट और बहत्तर हसा या आगया पचास पैन सट सो पहला कुश्चन पूस्ता है बताइए क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू और कॉस्ट अफ सेल तो निकल गया अब क्लोजिंग स्टॉक 300 है तो 1300 जो होगा कौन सा होगा सर 1300 इसमें से बचे होंगे 300 और इसमें से 1000 ऐसे बना होगा ये तो सर 300 बचे होंगे हमारे 60 वाले और 1000 बचे होंगे हमारे 65 वाले तो 18,000 प्लस 65,000 इनको जोड़ दीजिए 18,000 प्लस 65,000 देट इस 83,000 चेक कर लिजिए बुक में हम अगर वही चीज बोला होता है कैसे वेटेड वाला तो दो मैं कोई वेटेड वाला मैं कर सकता हूँ हम यहां से रेट निकालते हैं और एक खटा हम 8700 निकाल ले तो चलो वेटेड वाला भी कर देता हूँ तो वेटेड वाला होता हमारा सर 10,000 की कीमत है 588,500 तो रेट जो आएगा निकलके डिवाइड करके 588,500 डिवाइड वाइ 10,000 यानि 58.85 आपने इशू कितने कर दिया इसमें से 87 इसके अंदर तो कुछ नहीं देखना 58.85 8700 तो ये लो ये आगया हमारा 151,995 और अगर आप बैलेंस की बात करो तो ये भी ऐसे निकलेगा 1300 इन्टू में 58.85 ये आगया देखो आपका चेक करो 7650 ये किसका आगया अंसर वेटेड का अब फीफो वाला अपनी फो वाला तो होई जाएगा ठीक है क्लियर है बस दो छोटे-छोटे से concept बताने हैं उसको देख लेते हैं आपने ये question practice कर लिया होगा इसको तो चलो देख लेंगे अभी ये homework में दिया था सभी जिसको homework में दिया था अगये मैं रहने देता हूँ homework में मैं इसमें ज्यादा पूछ ने रहा कि क्या करना है और या फिर क्या नहीं करना है इसको क्यों छोट दिया था भाई मैंने इसमें return तो दिख ने रहा रिटन वाला एक कर लेते हैं तो ये भी homework में चला जाएगा इसको कर लेना इसको दुबारा इसको homework में दे देते हैं हम और इसके अंदर ये जो दे रखा है इसका कोई रोल ऐसाच नहीं होता कि क्या करना है इसका कोई भी रोल नहीं है इस बात का ध्यान रखिएगा इसका कोई रोल नहीं है simply हो जाएगा ठीक है आपको simple purchase करा हजार इंटू में 15 करना है और यह इतना और simple question बन जाएगा कि नहीं इस हजार का कोई नहीं केरीच इनवर्ड है हजार रुपे का उसका कोई लेना देना नहीं है हमें तो सिर्फ स्टॉक का करना होता है खर्चे वगरे नहीं जोडने हमें इसके अंदर ठीक है